नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों, आज आप सभी के सामने कुछ ऐसी रेखाओं के बारे में चर्चा किया जाएगा जो बताती हैं कि आपको पैसा जीवन में कहां से आएगा। हथेली में चिन्ह के अलावा सिर्फ और सिर्फ रेखाओं से ही आप जान सकते हैं कि किस फील्ड में या किस क्षेत्र में आपका भाग्य ज़्यादा प्रबल है। हालांकि सिर्फ इन रेखाओं को ही देख करके आप किसी भी चीज़ का अनुमान पूर्णतः ना लगाएं, क्योंकि हथेली में बाकी सारी रेखाओं का भी किरदार बहुत महत्वपूर्ण होता है। हथेली का जो स्ट्रक्चर होता है उसका भी किरदार बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। हथेली में फिंगर का, थंब का, यानी ये सारी चीज़ मिल करके एक प्रोमिनेंट आंसर करती है कि किस क्षेत्र में आपके प्रबल योग हैं उन्नति के। लेकिन इसमें सिर्फ आपको एक ऊपर ऊपर का डायरेक्शन या बातें बताई जाएगी कि इस पर्टिकुलर क्षेत्र में आपको किसी भी तरह की बाधा अड़चन नहीं आएगी और प्रगति बहुत सरलता से हो सकती है। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ भाग्य रेखा को लेकर के ही जजमेंट लिया जाएगा और अंत में मस्तिष्क रेखा के बारे में भी महत्वपूर्ण बातें बताई जाएगी। तो यहाँ पर सबसे पहले भाग्य रेखा के ऊपर आते हैं कि अगर किसी के हथेली में सेपरेट इस प्रकार की भाग्य रेखा है जो शनि पर जा रही हो या सूर्य पर जा रही हो या इन दोनों के बीच में भी जा रही हो, तो अगर सीधी भाग्य रेखा है तो ऐसे जातक बहुत महत्वपूर्ण कोई मकसद लेकर के जीवन में आते हैं। इन लोगों को किसी भी क्षेत्र में जाना है, इनका बचपन में ही वो क्षेत्र तय हो जाता है। इन लोगों को बार-बार क्षेत्र बदलने की या करियर में किसी भी तरह से चेंजेस करने की, अपने विचारों में परिवर्तन करने की, अपने जीवन शैली में परिवर्तन करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। इनका बचपन से ही फिक्स्ड डायरेक्शन हो जाता है, इंटरेस्ट हो जाता है, वो चाहे राजनीति में हो, एक्टिंग या सिंगिंग, डांसिंग जैसे फील्ड में हो या फिर रिसर्च साइंटिस्ट जैसे फील्ड में हो। लेकिन अगर सीधी आपकी भाग्य रेखा जा रही है तो सीधा इसका मतलब ये है कि आप बचपन में जो भी काम में लगे हैं उसी में लगातार लगे रहेंगे और उसी के द्वारा एक्सट्रीम लेवल की सक्सेस या पोजीशन अथॉरिटीज़ अपने लाइफ में पाएंगे। अगर यही भाग्य रेखा आपके जीवन रेखा से निकल रही है तो इसे फिर सेल्फ मेड लक लाइन कहते हैं। अब इसमें फ़र्क सिर्फ इतना होता है कि किन्हीं का बहुत देरी से जीवन रेखा से निकलता है, किन्हीं का बहुत जल्दी ही निकल जाता है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ आपको ये बताया जा रहा है कि भाग्य रेखा प्रारंभ कहाँ हो रही है और एंड कहाँ हो रहा है, तो उसका क्या मीनिंग निकल के आ रहा है कि ये कहाँ से दर्शा रहा है कि पैसा कहाँ से आएगा। तो जीवन रेखा से जैसे ये निकल रही है तो इसका सीधा तात्पर्य ये है कि आप अपना खुद का कोई काम करके पैसा कमाएंगे। पैसा कमाना, तरक्की करना, नाम कमाना, ये सारी बातें एक ही हैं। इन, इन बातों में बहुत ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं होता है। बस सूर्य रेखा आपको फेम, नेम, रिस्पेक्ट या गुडविल देने के लिए सक्षम होती है। लेकिन सेल्फ मेड लक लाइन अगर यहाँ से निकल के शनि तक पहुँचा है, इसका सीधा मतलब ये है कि आप अपने खुद के पैशन, हॉबी, किसी भी तरह के डिज़ायर को फॉलो करिए, किसी भी प्रकार के खुद के काम में, अब वो चाहे आपका बिजनेस हो, चाहे आपका खुद, खुद का सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के रिगार्डिंग काम हो, कोई भी ऐसा काम जिसके मालिक आप खुद हों और आपके अंडर में काम करने वाले लोग हों, उसमें बहुत ज़्यादा तरक्की मिलती है। लेकिन अगर आप अपना किसी भी तरह का योग्यता का यूटिलाइजेशन का उपयोग किसी दूसरे के लिए अगर कर रहे हैं तो उसमें फिर बहुत ज़्यादा सफलता नहीं मिलती है। बहुत सारे लोग जिनको गवर्नमेंट जॉब हुआ है या जिनको किसी भी प्रकार की कंपनी में बहुत टॉप पोजीशन में जो लोग गए हैं, उनमें भी ये कॉम्बिनेशन पाया गया है। लेकिन उनके जीवन शैली में स्लाइटली फ़र्क सिर्फ इतना था कि वो किसी के अंतर्गत नहीं रहे थे या किसी के अनुसार नहीं चले हैं, वो खुद के अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंगली उस फील्ड में गए हैं तो उनको उसमें सफलता मिल गई है। तो किसी भी फील्ड में आप जाइए, खुद के एफर्ट मेहनत से आप जाएंगे तो ही सफलता मिलेगा। किसी के कंधे पर अगर जा रहे हैं, किसी के सजेशन पे जा रहे हैं, अपना मन मार करके काम कर रहे हैं, कोई लाभ आपको ये भाग्य रेखा नहीं देगा। अब यहीं पे जब शुरुआत में ही जीवन रेखा के शुरुआत में कोई रेखा गुरु पर पहुंचती है या भाग्य रेखा ही गुरु पर पहुंचती है, तो गुरु पर पहुंचने वाली रेखाएं व्यक्ति को बहुत महत्वाकांक्षी तो बनाती हैं, लेकिन ये जीवन में किसी भी तरह के लिमिट को क्रॉस करने के लिए प्रेरित भी करती है। तो अधिकतर मामलों में ये पाया गया है कि जिनकी सेपरेट भाग्य रेखा जो चंद्र से कनेक्टेड होती है, ये फॉरेन में किसी भी तरह से जॉब लगाती है या फॉरेन से स्टडीज़ हो रहा होता है या फॉरेन में सेटलमेंट किसी भी तरह से होता है। ये रेखा अगर प्रोमिनेंट ना हो या फिर ये रेखा मस्तिष्क रेखा पे ही झुक रही हो, लेकिन इस भाग्य रेखा का झुकाव यहाँ पर आपके गुरु के तरफ हो, तो भी ऐसे जातक कुछ समय के लिए जन्म स्थान से दूर जाकर के पढ़ने लिख कर प्रगति करने वाले देखने को मिलते हैं। और इस प्रकार की जो रेखा होती है ये जीवन में बहुत कम उम्र में ही इतना संघर्ष दे देती है या फिर इतना व्यक्ति को प्रेरित कर देती है कि ऐसे जातक लिमिट क्रॉस करना शुरू करते हैं, सोच का दायरा बदलते हैं या बढ़ाते हैं और लगातार प्रयत्न करने के कारण, परिश्रम करने के कारण सफल होते दिखाई देते हैं। तो जुपिटर पे पहुंचने के कारण एजुकेशन के द्वारा लाभ मिलता है, टीचिंग के द्वारा लाभ मिलता है, काउंसलिंग और किसी भी प्रकार के कंसल्टेंसीज के द्वारा भी लाभ मिलने का आसार होता है, या फिर एज अ मैनेजर या टॉप पोजीशन अथॉरिटी या सीईओ लेवल तक के काम या वो सारे काम जिसमें किसी भी तरह किसी भी तरह का नेतृत्व करना पड़े, उसमें भरपूर सफलता मिलने की युति ये देता है। अब यही भाग्य रेखा का कनेक्शन अगर सीधे के सीधे सूर्य से हो जाए या मस्तिष्क रेखा से सूर्य रेखा निकल रही हो या हृदय रेखा से निकल रही हो या जीवन रेखा से कोई रेखा निकली और उसका कनेक्शन भी सूर्य रेखा से हो गया हो, तो सूर्य सीधे के सीधे यहाँ पर सिक्योरिटी को दर्शाता है जॉब के रिगार्डिंग। तो 90% यह गवर्नमेंट जॉब को ही दर्शाता है, state government, central government, force या सिक्योरिटी या कोई भी ऐसा काम जिसमें आपको प्रोटेक्शन उस काम के रिगार्डिंग भरपूर मिल रहा है, कहीं गवर्नमेंट के द्वारा मिल रहा है, कहीं एंसेस्टर्स के द्वारा मिल रहा है। बहुत लोगों की भी हथेली में जिनको एक प्रकार से अच्छे खासे घर परिवार से जो लोग बिलोंग करते हैं, जिनको अधिकतर चीज़ें पकी पकाई मिलती है या कह सकते हैं कि एक सिक्योरिटी होता है उनके लाइफ में फैमिलीज़ के द्वारा, तो उनके हथेली हथेली में भी ये कॉम्बिनेशन आते हैं। जो लोग रॉयल फैमिली से बिलोंग करते हैं या रॉयल फैमिली जिनकी हो भी जाती है, तो जैसे ये रॉयल फैमिली वाली बात है, ये टेन परसेंट है, लेकिन नाइन्टी परसेंट गवर्नमेंट जॉब की फॉर्मेशन को ये रिप्रेजेंट करता है। सरकारी नौकरी में किसी भी प्रकार के पद में बहुत अच्छा खासा तरक्की यह देने योग्य माना जाता है। साथ ही साथ जो लोग बहुत बड़े लेवल के आर्टिस्ट हो पाते हैं, क्रिएटिव पर्सनैलिटी के हो पाते हैं, उनमें भी ये कॉम्बिनेशन होता है, लेकिन शर्त उसमें ये रहती है उसमें चंद्र उनका बहुत ज़्यादा डेवलप्ड रहेगा या किसी भी तरह से भाग्य रेखा चंद्र से कनेक्टेड होगी या किसी भी तरह से चंद्र जो है पूरे हथेली में डोमिनेटिंग रहेगा। चंद्र या फिर शुक्र, ये अगर डोमिनेटिंग है तो कला के क्षेत्र में प्रगति कर पाते हैं। तो यहाँ पर जितने लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके हाथ में आपको सन लाइन का कॉम्बिनेशन या कॉम्पिटिटिव एग्जाम से जो लोग सक्सेसफुल हुए हैं, गवर्नमेंट जॉब हासिल किए हैं, उनमें आपको 90% या उससे अबव केसेस में सन लाइन का कॉम्बिनेशन मिलेगा। और अगर नहीं मिलता है तो सीधे उनका सिर्फ सूर्य पर्वत देखिएगा, राइट हैंड और लेफ्ट हैंड दोनों का देखिएगा, उसमें कहीं ना कहीं आपको जो पर्वत है उभरा हुआ मिलेगा, नहीं तो वहाँ रेखाएं डेफिनेटली मिलेगी राइट या लेफ्ट हैंड में। इसके अलावा अगर मरकरी से भाग्य रेखा कनेक्शन है, मोस्ट प्रोबेबली इसको मरकरी लाइन ही कहा जाता है, लेकिन कहीं भाग्य रेखा से कोई रेखा ओवरलैप करके जाती है, कभी मस्तिष्क रेखा से रेखा निकल के मरकरी पे जाती है, कभी आपकी चंद्र की ही भाग्य रेखा और यहाँ से रेखा निकल के निकल रही है या जीवन रेखा से निकल रही है। जितनी भी रेखाएं कहीं से भी निकले मरकरी के केस में और बुध पर्वत तक पहुंचे, तो इसका सीधा तात्पर्य यह है कि आपको बिजनेस से बहुत लाभ मिलेगा। बिजनेस से मिल सकता है, कंप्यूटर साइंस के रिगार्डिंग मिल सकता है, हॉस्पिटैलिटी के रिगार्डिंग मिल सकता है, सोशल वर्क के रिगार्डिंग, या वो सारे काम जिसमें आपकी वाक शक्ति का उपयोग हो रहा हो, यानी बोलचाल की कला का, मैनेजमेंट का, सेल्स का, या किसी भी तरह से वर्क मैनिपुलेशंस का। तो जितने भी जातक मार्केटिंग फील्ड से बिलोंग करते हैं, इंटेलिजेंसी से बिलोंग करते हैं, क्योंकि बुध कारक जो है कोडिंग का भी होता है, किसी भी प्रकार के डीप नॉलेज का, रिसर्च का, इन्वेंशंस का भी देखने को मिलता है। इस कंडीशन में ऐसा मरकरी हीलर भी बनाता है। अगर यहाँ मल्टीपल्स लाइन की अवेलेबिलिटी आ रही है तो बहुत सारे डॉक्टर्स जो सफल लेवल के हैं उनके हाथ में भी ये फॉर्मेशन होता है। तो जितने भी आपको कैलकुलेशन में देखने को मिलेंगे, जैसे अकाउंटेंट हुए, फाइनेंस से जुड़े जो लोग हुए, ट्रेडिंग से जुड़े हुए हुए, शेयर मार्केट से जुड़े हुए हुए, जिसमें एक एनालिसिस की, एक कैलकुलेशन की आवश्यकता पड़ती है, उसमें सफलता मिलता है। नहीं तो बिजनेस में मिलता है, क्योंकि बिजनेस स्किल्स के द्वारा डेवलप्ड होता है। बिजनेस हमेशा वाई और हाउ पे चलने वाला चीज़ है, तो वो जो कॉम्बिनेशन है वो मरकरी ही यहाँ पर देता है इसका आंसर। तो इसीलिए बिजनेस भी इसमें आता है। इस कंडीशन में जो जातक किसी भी तरह का मीडिएटर का काम करते हैं, जैसे कि दो पक्षों के बीच का काम, वो चाहे ब्रोकर हो, एडवाइज़र्स हो, कंसल्टेंट हो, या एक प्रकार से प्रॉपर्टी या किसी भी तरह की डीलिंग का कोई काम कर रहे हो, तो भी उनका मरकरी डेवलप मिलेगा या मरकरी पे ऐसी लाइन जाती मिलेगी। तो वो सारे काम जिसमें आप अपने कैलकुलेशन, वाक शक्ति यानी बोलचाल की कला, आपकी किसी भी प्रकार के नॉलेज या डीप नॉलेज का भरपूर यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, या एक जगह बैठ करके भी लंबे अरसे तक काम कर सकते हैं या लोगों से मिल करके कम्युनिकेट करके काम कर सकते हैं, तो मरकरी का पोजीशन अच्छा मिलेगा या भाग्य रेखा मरकरी पर कनेक्टेड आपको मिलेगा। तो इन सारे सेक्टर में बहुत ज़्यादा लाभ के आसार आपको देखने को मिलेंगे। अब इसी सारे केसेस में अगर शुक्र से भाग्य रेखा उत्पन्न हो रही है, सिर्फ उत्पन्न होने की बात कर रहे हैं, तो शुक्र से जब भी भाग्य रेखा उत्पन्न होती है तो ऐसे लोगों को इनके पार्टनर के भाग्य से लाभ मिलता है। तो हमेशा ऐसे लोगों को अपने पार्टनर का सपोर्ट लेना चाहिए किसी भी प्रकार के काम में। अगर ये रेखा मरकरी की ओर झुकी है तो बिजनेस में ले सकते हैं, सूर्य की तरफ झुकी है तो यहाँ पर डिसीजंस लेने में कर सकते हैं, शनि की तरफ अगर झुक रही है तो किसी भी प्रकार के मेजर चेंजेस करने में या प्लानिंग करने में या एक प्रकार से प्रोमिनेंट पार्टनरशिप भी करने में आप उनका सहायता या उनके नाम का भी उपयोग कर सकते हैं अगर इन तीनों में कहीं भी रेखा जा रही है तो। तो पार्टनर यानी मोस्ट प्रोबेबली स्पाउस को डिनोट करता है, लेकिन अपोजिट जेंडर भी यहाँ पर शुक्र ही किसी के भी हथेली में रिप्रेजेंट करता है, या पार्टनर के नाम से भी काम करके लाभ के आसार पूरे हो जाते हैं। अब मंगल से अगर रेखा निकल रही है शनि पर, तो ये रेखा में स्लाइटली चेंज ये होता है कि अगर ये रेखा mind line या एक प्रकार से mind line, लाइफ लाइन और हार्ट लाइन को काट करके जा रही है तो ये एक प्रकार से ट्रबलिंग लाइन होती है। इस कंडीशन में स्ट्रेस के बाद सक्सेस मिलने के आसार होते हैं। लेकिन अगर ये रेखा एक प्रकार से प्रोग्रेस लाइन है और उससे किसी भी तरह से जोड़ करके आपकी जा रही है, ऐसे बहुत सारे केसेस देखने को मिले हैं, या फिर जिसका मंगल बहुत अच्छा उभरा हुआ हो, या मंगल पर बहुत सारी आपकी सपोर्टिव लाइन्स हो, या मंगल की रेखा mind line से अटैच हो, ऐसे जातकों को डिफेंस फील्ड में लाभ मिलता है, सिक्योरिटी फील्ड में लाभ मिलता है। किसी भी प्रकार के प्रॉपर्टी डीलिंग के काम में या रियल एस्टेट के काम में या कंस्ट्रक्शंस के काम में, इलेक्ट्रिसिटी के काम में भी लाभ मिलने के भरपूर आसार देखने को मिलते हैं। बहुत सारे जो किसान होते हैं जो बहुत बड़े एकड़ में काम कर रहे हो या बहुत जो उन्होंने अपने जीवन में संघर्ष कर बहुत अच्छी संपन्नता हासिल की हो, उनमें मरकरी का इन सब में कोई ना कोई एक कॉम्बिनेशन कन्फर्मली देखने को मिलता है। माफ़ करें, मार्स का। तो मार्स आपको भूमि सिक्योरिटी और एक प्रकार से भूमि के लेन देन के रिगार्डिंग भी और कोई भी नई चीज़ उत्पन्न करने के रिगार्डिंग भी लाभ निश्चित रूप से देता है। शुक्र से जब भी भाग्य रेखा का कनेक्शन है तो जैसे स्पाउस का, पार्टनर का बताया गया, वैसे ही आप luxuries item, royalty based item, चमक धमक के रिगार्डिंग कोई भी चीज़, इंटीरियर डिज़ाइनिंग के रिगार्डिंग कोई भी चीज़, यानी वो सारी चीज़ें जिसमें क्रिएटिविटी लग रही हो, जिसमें एक तरह का अट्रैक्शन दूसरे व्यक्ति फील कर रहे हो, जो थोड़ी सुंदर या अलग हटके चीज़ हो रही हो, जैसे कपड़ा भी होता है, कॉस्मेटिक भी होता है, इसके अलावा जितने भी फैशन इंडस्ट्री होती है, ब्यूटी इंडस्ट्रीज़ होती है, या वो सारे काम जो खान पान के रिगार्डिंग भी हो, यूथ के रिगार्डिंग भी हो, उन सब चीज़ों में शुक्र का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जितना भी इवेंट मैनेजमेंट है वो भी शुक्र में ही आता है। तो जिनका शुक्र से कनेक्टेड भाग्य रेखा या शुक्र डेवलप है, वो लोगों का इन सारे सेक्टर में लाभ मिलने के भरपूर आसार होते हैं। स्टार्टिंग में बताया गया कि अगर भाग्य रेखा सीधे जा रही है तो बचपन से ही कंफर्म हो जाता है। क्यों ऐसा कहा गया था? क्योंकि इसमें केतु का रोल इंपॉर्टेंट आ रहा है। केतु आपके पास्ट लाइफ को डिनोट करता है, पास्ट लाइफ की मेमोरीज को कैरी करवाता है, और इस लाइफ में वो सारे कर्म केतु ही करवाते हैं जो पेंडिंग रह गए हों किसी भी तरह से। तो अगर भाग्य रेखा यहाँ से है तो आप पर्टिकुलर कोई एक डिज़ायर लेकर के उत्पन्न हुए और उसी पे आप काम करेंगे। और इसीलिए मोस्ट प्रोबेबली जिनका भाग्य रेखा यहाँ से शुरू हो उनको आप देख लीजिए पैतृक संपत्ति, पैतृक रूप से कहीं ना कहीं लाभ या कोई ना कोई व्यापार जो उनके घर परिवार का चल रहा हो हैंड ओवर होता ही है मोस्ट प्रोबेबली अधिकतर केसेस में। अब चंद्र की भाग्य रेखा हो, चंद्र की भाग्य रेखा जैसे बताया गया जुपिटर पे जा रही है तो आपको मोस्ट प्रोबेबली एजुकेशन बाहर से मिलेगा या जुपिटर के रिगार्डिंग कहीं ना कहीं लाभ होने के कारण सेटलमेंट होगा। अगर यही कॉम्बिनेशन सैटर्न पे जा रहा हो तो इस कंडीशन में जन्म स्थान से दूर कोई भी काम करने से लाभ मिलता है। जरूरी नहीं कि सात समुंदर पार जाए, सिटीज़ भी अगर बदल लेते हैं तो भी लाभ मिलता है। चंद्र की भाग्य रेखा जीरो से व्यक्ति को शुरू होने पर मजबूर करती है और बाहरी दुनिया लोगों से मेल मिलाप कर या उनके सहयोग प्राप्त कर प्रगति दिलाती है। बहुत सारे केसेस में आज के टाइम में ये चीज़ देखने को मिला है कि जिनमें चंद्र की भाग्य रेखा देखने को मिल रही है वो लोग अपने ही घर में काम कर रहे हैं लेकिन बाहर का काम कर रहे हैं, उनका अर्निंग बाहर से कहीं से आ रहा है। तो ये कॉम्बिनेशन भी सैटर्न डिनोट करता है या मून लक लाइन डिनोट करती है कि घर भी रहकर आप अगर बाहर का कहीं का काम कर रहे हैं तो उससे भी आपको सफलता मिलेगा। ये भाग्य रेखा सारी भाग्य रेखाओं में सबसे सर्वश्रेष्ठ माना जाता है क्योंकि यह बहुत ही कंफर्टेबल लक को यहाँ पर डिनोट करता है। और ये रेखा में सबसे अच्छी बात यह होती है कि सहयोग आपको कहीं ना कहीं से मिलता है। गार्डियन एंजल लाइन में ऐसा होता है कि कोई सेपरेट पर्सन आकर के मदद करता है या एक डिवाइन हेल्प आती है। इस कंडीशन में आप कहीं भी चल जाइए, आपको अननोन किसी से भी सपोर्ट मिलना ही है पक्का सा। इसके अलावा अगर यहाँ पर आपकी भाग्य रेखा चल रही है और उसका कनेक्शन सन से हो गया तो ऐसे जातकों का भी काम गवर्नमेंट से रिलेटेड होता है, लेकिन इनका ठेकेदारी का काम अधिकतर देखने को मिलता है। यानी ये डीलिंग का काम यहाँ पर करते हैं। टेम्परेरी पीरियड के लिए जो कोई भी टास्क जिन लोगों को मिलता है उनमें ये कॉम्बिनेशन होता है, नहीं तो किसी भी तरह से मून या फिर सन माउंट डेवलप पाया जाता है।
और अगर किसी का इस प्रकार से कॉम्बिनेशन है, हालांकि ये बहुत रेयर कॉम्बिनेशन होता है, बहुत ही कम देखने को मिलता है ये, और ये कॉम्बिनेशन कभी फुलफिल प्रोमिनेंट ऐसा होता भी नहीं, लेकिन इन ये लोग ऑकल्ट में अधिकतर देखने को मिलते हैं, नहीं तो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट में या कोई भी अलग ढलग होकर के जो काम करते हैं सेपरेट, वो कॉम्बिनेशन यह देता है। बहुत सारे लेखक या कवियों के हाथ में भी ऐसे कुछ माइनर कॉम्बिनेशन बहुत हल्के से ऐसे पाए गए हैं। इसके अलावा मंगल की जब सेपरेट लाइन आती है mind line के, के सपोर्ट में, तो आप अपने हिम्मत या कोई भी बड़े रिस्क के कारण लाभ प्राप्त करेंगे। और mind line में ये दिखाता है कि आपका इंटरेस्ट किस तरफ जाएगा। mind line अगर डिक्लाइन है तो आप थोड़ा डीप थिंक करें, आप क्रिएटिव लाइन में बहुत ज़्यादा ग्रोथ कर पाएंगे। आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ आपके अंदर ज़्यादा रहने वाली है। एक प्रकार से रिसर्चिंग, ऑब्जर्वेटिंग पर्सनैलिटी या बहुत एक्सट्रीम लेवल का डीप थिंकिंग नॉलेज यहाँ पर यह आपको देगा। सीधी अगर जा रही है तो एकेडमिक वैल्यूज़ गेन करके कोई भी शिक्षा प्राप्त करके किसी भी सेक्टर में अच्छी खासी प्रगति कर पाते हैं, क्योंकि ये स्ट्रेट फॉरवर्ड पर्सनैलिटी को, अच्छे लर्निंग कैपेबिलिटी को और अपने ज्ञान का सही ढंग से सही समय पर सही तरीके से यूटिलाइज करने की योग को दर्शाता है। तो ये रेखा जितनी लंबी हो उतनी हार्ड स्टडीज़ करने का सजेशन दिया जाता है, ताकि उतना नॉलेज या उतनी वैरायटी या उतने बड़े स्तर का काम अपने जीवन में आप कर सकें। वहीं यहाँ से जब ऊपर की तरफ रेखा जाए तो ये बिजनेस में, मैनेजमेंट में, किसी भी प्रकार के इंडिपेंडेंट वर्क में या मल्टीपल टास्क में व्यक्ति को इन्वॉल्व रखता है। तो जब तक ऐसे लोग दस पंद्रह काम हाथ में नहीं लेंगे तो इनको मज़ा ही नहीं आएगा। तो आप सिर्फ इतना चीज़ देख करके अपने पाम में जज कर सकते हैं कि किस सेक्टर से आप बिलोंग करते हैं या किस सेक्टर में आपकी ग्रोथ के ज़्यादा चांसेस हैं। और अगर किसी के हथेली में भाग्य रेखा ही ना हो तो भी चिंतित होने वाली बात नहीं है। मस्तिष्क रेखा को ऑब्जर्व कर सकते हैं आप, या अपने सन माउंट या सन लाइन को ऑब्जर्व कर सकते हैं आप, उससे भी आपको रिजल्ट्स आपके बहुत अच्छे से पता चल जाएगा। क्योंकि जिनके हथेली में लक लाइन नहीं होती तो उनके हथ, हथ यहाँ पाम में सन लाइन, mercury line या कोई भी सेपरेट लक लाइन डेफिनेटली पाई जाती है। और अगर वो भी ना हो तो सेपरेट कोई अगर माउंट डेवलप्ड हो तो उसके रिगार्डिंग भी आप जजमेंट ले सकते हैं। मून यहाँ पर सेपरेटली खान पान, इंपोर्ट एक्सपोर्ट, ट्रैवलिंग्स और कोई भी ऐसा काम जिसमें क्रिएटिविटी या डीप थिंकिंग की आवश्यकता पड़ती हो, वो सारे काम में भी सफलता देता है। और बाहरी मंगल प्लानिंग से रिलेटेड काम में बहुत ज़्यादा सफल बनाता है। Planning, risk, step by step काम जो करने की युति होती है, उन सारी चीज़ों में सफलता मिलती है इस कंडीशन में। तो सिर्फ इसमें एक पाम नहीं देखना है, अपने दोनों हथेली को जज करना है। जो आपका एक्टिव डोमिनेटिंग हैंड है वो ये रिप्रेजेंट करेगा कि अभी आप क्या कर रहे हैं और आने वाले समय में आपको इस काम से क्या लाभ मिलेगा। और जो लेफ्ट हैंड है या राइट है आप हैंड है जिसका उपयोग आप ज़्यादा नहीं करते हैं, वो ये दर्शाता है कि आप क्या योग्यता अपने अंदर लेकर के आए हैं। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको बहुत अच्छा फलित करे।
आपके क्या अनुभव खुद के आप देख पा रहे हैं, निश्चित रूप से कमेंट सेक्शन में बताएं, या कोई क्वेरी हो तो ज़रूर बताएं। जिस भी तरह से हो आपको उसका आंसर किया जाएगा। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।